पेड लगाओ दुनिया बचाओ कारिक्रम का आयुजन भागलपूर जीवन जागरती सोसाइटी द्वारा आयुजित पेड लगाओ दुनिया बचाओ अभियान के तहत एक अनोखी रेली निकाली गई इस अभ्यान में जीवन जागरती सोसाइटी के सदस्यों के अलावा स्काउट गाइड के पदाधिकारी गन एवं केडेट ने भाग लिया करीब पचास अदस्यों ने रेली में हिस्सा लिया जिनके हाथों में पौधे और परियावरन बचाओ समंदी स्लोगन लिखी तक्तियां थी माई के जरिये परियावरन बचाओ के संदेश देने के लिए मनाली चौक से सुरू होकर कचारी चौक होते हुए भीखनपूर इस्तीत ब्लाइंड स्कूल तक यह रेली निकाली गई रेली की सुरुवात भागलपूर की मेयर डॉक्टर वसंदर अलाल ने हरी जंडी दिखा कर कि इस मौके पर जीवन जगरती सोसाइटी का दियक्ष डॉक्टर राजे कुमार सिंग ने कहा कि आज के गर्मी के प्रकोप का मुक्य कारण पेड़ पौदो की कमी है उन्होंने सभी से अपील की है कि जैसे हम अपने घर में बच्चों का लालन पालन करते हैं वैसे ही पौदों की भी देखवाल करें ताकि वे ब्रिक्ष बन सकें वहीं ब्लाइंड स्कूल के करमचारियों पुने मंडल एवं गनेश पासवान ने रेली में सहयो किया और अस्वासन दिया कि वे पौदों के देखवाल करेंगे इस कारिक्रम में 25 पौदे जिसमें महोगनी कटहल अमरूद और कदम सामिल हैं लगाए गए वहीं इस जागरुकता अभियान में स्काउट गाइड के अ अभी एक जबता रेली भी करेंगे हैं और जितने भी हमारे पारसद हैं उनका जो फैमिली या जो उनका बड़े आता है उसमें भी पांस-पांस पैर लगा है इस तरह से करने से तो एक-दो साल में काफी पैर लग जाएगा और यह मुहिम सब को सोचना चाहिए कि जब भी उनका कोई बड़े आवे उनके बच्चों का आवे हमारे सार के जनता से मैं अपील करना चाहती हूँ कि आप जरूर उस म मौके पर एक पेर जरूर लगा है तो जब इतना पेर लग जागा तो हमको नहीं लगता है कि परियावरन यहां पर इस तरह से कुछ हो पागर बहुत अच्छा रहेगा अजो हो ही कि जागरू कर रही हूं एक पहला फेज में कम से कम एक हर्वेस्टिंग सिस्टम हो सिस्टम इसतर आ हमारा हे कावन वाटर हावेस्टिंग सिस्टम हो जाएका तो हमारा रीचार्ज होगा अंडर ग्राउंड वाटर और प्लस हम लोग पेर लगाएंगे हमको ने लगता है जलवाई परिवर्त हैं न हमारे भागल पुर सहर में दीखेगा बहुत बहुत पचास और 52 टेंपरेचर तक हो जा रहा है कैसे जीवन बचेगा मानब कैसे बचेगा और इसका एक मात्रूपाय है कि पेड़ लगाना पेड़ नहीं लगेगा तो ताफ़ पान इसी तरह से बढ़ते जाएगा मानब जीवन 50 जीगरी के लिए नहीं बना है और इसके लिए से तो ऐसे में पेड़ ही एक रास्ता है जो पेड़ एक चीज नहीं देता है पेड़ समय का एक उपाय वह पेड़ लगाएं और पौधा इस दिखाने नहीं लगाएं आप उसको बचाहिए कम ही पौधा लगाएं उसे ब्रिक्स बना पौधा लगाए च्छतों पर भी पौधा लगाए इस तरह से आप प्रियावरन संतुलित कर सकते हैं जिस तरह से अपने बच्चे के फर्ज के लिए आप दिन रात कमाते रहते हैं दोड़ते रहते भागते रहते हैं प्रियावरन के लिए भी आप जरूर कुछ ना कुछ करि रहे हैं कि सिर्फ आप घर नहीं बनाईए आप उस सिर्फ बच्चे नहीं रखिए पेड़ भी रखिए और पेड़ रखेगा तभी प्रयावरन संत्रुलित होगा तभी यह मानव बचेगा नहीं तो इसी से स्त्राहिमाम होकर यह दुनिया खत्म हो जाएगी दन्यवाद